Hello students, apex classes के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। This is Laxman Singh Rao, your English educator. जैसा कि हम इंग्लिश स्पीकिंग प्लस टेंसेस के अंतर्गत हमारा जो ये प्रोग्राम एक प्रकार से बहुत अच्छे तरीके से आगे बढ़ रहा है और उसी में हमने जो Present Tense था उसको पूरा कर लिया। उसके अंतर्गत किस प्रकार से, चाहे वो Present Tense का पहला part simple present, present continuous, present perfect, present perfect continuous, उसमें हिंदी में पहचान, अंग्रेजी में पहचान, structure of active voice, structure of passive voice, uses, interrogative, negative, हमने सब पढ़ा और आपको बहुत बढ़िया तरीके से समझ में जो आ रहा है, ये सबसे पॉजिटिव पॉइंट है हमारा कि इतना अच्छे तरीके से आप समझ रहे हैं। और आज हम जो हम पढ़ने जा रहे हैं, जो Past Tense के अंतर्गत जो हमने शुरू कर लिया था और इंट्रोगेटिव के बाद में देखिए कि इस पास्ट इंडेफिनेट में, पास्ट सिंपल में या सिंपल पास्ट में, जैसे हमने पहला वाक्य बनाया कि राम किल्ड रावणा, इस टाइप से ये बन गया अफर्मेटिव में, अफर्मेटिव। फिर हमने बनाया इंट्रोगेटिव, तो उसमें क्या बनाया कि डिड राम किल रावणा, रावण, ये इंट्रोगेटिव बन गया। अब हमारे को निगेटिव बनाना है, तो इसमें ध्यान दीजिए कि जब इसका हम निगेटिव बनाएंगे, निगेटिव सेंटेंस, तो उस समय किस टाइप से, तो हमारे को क्या करना है, सबसे पहले सब्जेक्ट लेना है, plus did plus not plus जो मेन वर्ब होगी उस मेन वर्ब की first form plus object plus other words, इस टाइप से सेंटेंस बनेगा। ठीक है, जैसे आपको बताएं, जैसे इसी में से ले लेते हैं, हालांकि राम ने ही रावण को मारा था, लेकिन यहाँ प्रश्न नेगेटिव के तौर पे हम बना रहे हैं, तो उसमें देखिए राम या सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट लिया, फिर डिड लगाया, डिड, उसके बाद में नॉट, तो मेन वर्ब जो है किल्ड, किल्ड तो यहाँ पे डिड आ गया है इसलिए यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म आएगी, राम डिड नॉट किल, उसमें ऑब्जेक्ट क्या है रावणा, ये इसमें बन गया।
Ram did not kill Ravana, कहने का अर्थ है राम ने रावण को नहीं मारा, लेकिन ये उन्होंने सेंटेंस बनाने के तौर पे कह रहे हैं। उसी प्रकार से देखिए जैसे वाक्य था तो उसमें हम जैसे मैं फुटबॉल खेलने की जो बात थी तो I did not play football yesterday, मैं कल फुटबॉल नहीं खेलता था। कहने का अर्थ ये इसमें अपने जो इंटरोगेटिव के अंतर्गत है तो हमने जो अफर्मेटिव बनते हैं उसके बारे में पढ़ा, हमने किस प्रकार से निगेटिव, इंटरोगेटिव, अफर्मेटिव तीनों प्रकार से जो बनता है उसको लेकर के हमने बनाया। और जो इंटरोगेटिव नेगेटिव होता है जिस प्रकार से कि डिड राम नॉट, इस टाइप से, तो ऐसी did I not, did I not play football yesterday, did Ram not kill Ravana, इस टाइप से उसमें इंटरोगेटिव नेगेटिव में उसका यूज कम होता है। जनरली हमारे को विशेष तौर पे अफर्मेटिव और नेगेटिव मुख्यतः ये ज़्यादा यूज़ करने पड़ते हैं स्पीकिंग में भी, तो इसलिए इनका आप विशेष तौर पे ध्यान दें। तो यहाँ पर आपके ये बन गया जो नेगेटिव सेंटेंस है उसके अंतर्गत, और इससे पहले जो हमने पढ़ा था तो यहाँ पे देखिए इसको लेकर के हमने ये जो अफर्मेटिव था यहाँ ध्यान दें, या इंट्रोगेटिव, ये इंट्रोगेटिव हो गया। और अफर्मेटिव को लेकर के आपको पहले बता दिया कि हमारा जो सेंटेंस किस टाइप से हमने बनाया है, तो ये अफर्मेटिव में कि सबसे पहले सब्जेक्ट, मेन वर्ब की सेकेंड फॉर्म, उसके बाद में ऑब्जेक्ट, अदर वर्ड्स, इसमें ये सेंटेंस बनाए और इसको आगे बढ़ाते हुए इसमें बताया कि किस टाइप से हमारे को इंट्रोगेटिव बनाना है, तो डिड, फिर सब्जेक्ट लें, मेन वर्ब की first form, object, other words, question mark last में लगना चाहिए। उसके बाद में हम इस प्रकार से आपको एक्सप्लेन किया कि डू डज, ये तो प्रेजेंट सिंपल में आते हैं वैसे, लेकिन आपको समझाने के लिए मैंने यहाँ पर बताया है। और विशेष तौर पे हमारे को यहाँ पे डिड के बारे में जानना था और डिड का प्रयोग बोर्ड के जो एग्जाम है उसके अंतर्गत आपको स्पेशली बता दूं कि जो भी प्रश्न पूछते हैं बोर्ड के अंदर, एग्जाम जो कंपटीशन के एग्जाम होते हैं उसमें सभी में आपको आपके लिए बता दूं कि उसमें 90%, 90 प्लस ही होता है वैसे, 90 प्लस परसेंटेज जो है इस संबंधित प्रश्न होते हैं, या तो होते हैं डू से, डज से या डिड से। आप बोर्ड का टेंथ, ट्वेल्थ, उससे कंपटीशंस के जो भी एग्जाम्स होते हैं सभी में आप देखना जो भी प्रश्न पूछते हैं तो उसमें डू, डज और डिड। कारण क्या? कारण है कि इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। हेल्पिंग वर्ब दी हुई है तो समस्या नहीं, लेकिन इसमें जैसे डू दिया तो अब यहाँ पे आई गो होगा या आई गोज होगा या आई वेंट होगा, तो वो तो यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग होगा, तो वो बच्चे को आना चाहिए। ये चीज़ आपको आना बहुत ज़रूरी है कि प्रश्न में डू आया है तो उत्तर में मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, प्रश्न में डज आया है तो उत्तर में मेन वर्ब की first form plus S I S, प्रश्न में डिड आया तो उत्तर में मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज करना है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण आपके लिए जानकारी है, इसको आप अच्छे तरीके से रटना नहीं है, रटना नहीं, यहाँ पे रटाएंगे नहीं, यहाँ पर आपको बिल्कुल अच्छे तरीके आपको समझाएंगे, रटना बिल्कुल भी नहीं है, हमारे को समझना है। इसीलिए तो सबसे अलग, सबसे फास्ट तरीके से आपको और साथ ही साथ सबसे विश्वसनीय तरीके से apex classes edutech आपके लिए बहुत अच्छे तरीके से आपके लिए मैटर लेकर के आया है। नेगेटिव में कैसे बनेगा सब्जेक्ट, डिड नॉट, उसके बाद मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अब यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म क्यों, क्योंकि यहाँ पे डिड आ गया, इसलिए यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म आएगी ऑब्जेक्ट और अदर वर्ड्स, तो ये हमारे नेगेटिव के अंतर्गत बन गया। उसके पहले जस्ट आपको थोड़ा सा बता दूं कि इसका जो, आ, पैसिव वॉइस का है वो भी हम आगे लेंगे। जस्ट उससे पहले देखिए यहाँ पे स्पीकिंग में अध्यापिका क्या तुम कल जल्दी उठी, तो देखिए यहाँ पे did you get up early yesterday. अब यहाँ देखिए कल जो बीता हुआ, तो ऐसी स्थिति में डिड और यहाँ पे गेट अप, गेट जो फर्स्ट फॉर्म आ गई, यहाँ डिड आया इसलिए, तो did you get up early yesterday, तो उसके लिए क्या तुम कल जल्दी उठी, did you get up early yesterday. तो अनु ने जवाब दिया यस मैडम आई डिड। अब आई डिड क्यों बोला, क्योंकि उसी में पास्ट में उत्तर प्रश्न पूछा था इसीलिए यस आई डिड। क्या तुमने डबल रोटी और मक्खन खाया, did you have bread and butter, did you have bread and butter. तो उसने कहा जी हाँ मैडम खाया, यस मैडम आई डिड, हाँ मैंने खाने का काम किया, ये इस टाइप से। नेक्स्ट में क्या तुम सिनेमा नहीं गई थी, had you not gone to the cinema. अब ये परफेक्ट के अंदर हैड सहायक क्रिया के तौर पे इसलिए, और हैड के साथ में हमेशा थर्ड फॉर्म, परफेक्ट में थर्ड फॉर्म आती है। Had you not gone to the cinema, Anu ने कहा नहीं, no I had not, no I had not, मैं नहीं गई। एक तरफ हो जाओ, हम कहते हैं ना, जैसे आप रास्ते में जा रहे हैं, जा रहे हैं तो हम उस प्रकार से बोलते कुछ है नहीं, एक को दूसरे को कोहनी मारते हुए चले जाते, वैसा नहीं करना। जैसे आप मूव असाइड, मूव असाइड, तो वो थोड़ा साइड में अपने आप हो जाएगा, सामने आप एक बार दो बार तो अपने आप प्रैक्टिस भी हो जाएगी और डेली लाइफ में मूव असाइड। मेहमान आपके घर पे आए तो उस समय आप अवश्य आना, वापस अवश्य आना, डू कम, डू कम, अवश्य आना, वापस आने के लिए भी कहें। गाड़ी धीरे चलाओ, वैसे गाड़ी हमेशा धीरे ही चलानी चाहिए, लेकिन बोल रहे हैं भी तो उसमें ड्राइव स्लोली, ड्राइव स्लोली। सोच समझ कर बोलो, ध्यान दीजिए, सोच समझ कर बोलो तो थिंक बिफोर यू स्पीक, सोच समझ कर करो, थिंक बिफोर यू एक्ट। कोई भी आप करते हैं काम तो उससे पहले हमें सोचना चाहिए।
बोलने से पहले, करने से पहले, तो ऐसी स्थिति में सामने वाले को आप जब कहते हैं थिंक, थिंक बिफोर यू स्पीक, तो मतलब बोलते समय ध्यान रखने की बात यदि कह रहे हैं, think before you speak, think before you act, नहीं तो क्या है कि जो भी बात, बात निकलती है उसके बाद में वापस नहीं, शब्दों को वापस नहीं लिया जा सकता, इसलिए हमेशा सोच समझ कर बोलिए। तो उसके लिए हम थिंक बिफोर यू स्पीक इस टाइप से सेंटेंस बोलेंगे। मजाक मत करो, तो इसमें डोंट कट जोक्स, तो यहाँ ध्यान दें, don't cut jokes, don't cut jokes मतलब मजाक मत करो। और सामने वाले को आप जब हंसी मजाक में दोस्तों के साथ आपस में जब बात कर रहे हैं तो उसमें ये वर्ड्स, इसका, इन सेंटेंसेस का यूज़ करें, डोंट कट जोक्स, तो उसमें क्या है कि डेली लाइफ में हो गया और आप हमेशा यूज़ करेंगे, आपकी स्पीकिंग बढ़ती जाएगी। इस प्रकार का आपको डेली लाइफ में करना है। बकवास मत करो, डोंट टॉक नॉनसेंस। कभी कभार मान लीजिए इस प्रकार की बात हो, इरिलेटिव हो, ऐसे में डोंट टॉक नॉनसेंस। जाने दो, लेट इट बी, हम कहते हैं ना चलो रहने दो, जाने दो, लेट इट बी। कुछ तो ख्याल करो, have a heart, have a heart. Heart जो कहने का अर्थ है, हार्ट वैसे हृदय, तो कहने का अर्थ कुछ ख्याल, तो ख्याल तो कैसे, जो आंतरिक मन से ही होता है, इसलिए हैव अ हार्ट इस टाइप से। जरा रुकिए, जैसे फोन पे भी बात कर रहे हैं, जरा रुकिए, hold on, hold on please भी बोल सकते हैं इस हिसाब से। जरा ठहरिए, please wait a bit, please wait a bit, थोड़ी देर के लिए रुकने की जब बात हो रही है, प्लीज वेट ए बिट, ठहर, ठहरने की बात हो रही है। जैसी आपकी मर्जी, जैसे हम बोलते हैं ना as you like, as you please, इस टाइप से। ये भी ऐसे सेंटेंसेस है जो डेली लाइफ में हम यूज करते हैं और करने चाहिए। जैसा आप हमेशा जब भी आप बोलते हैं उस समय, चाहे आप घर पर हैं, उसी प्रकार से फ्रेंड्स के साथ में हैं, स्कूल में, क्लास में, ऐसी स्थिति में आपस में हमेशा यूज़ कीजिए और धीरे-धीरे ये चीज़ प्रैक्टिस में आएगी। क्योंकि जिस प्रकार से शुरुआत में हम गाड़ी सीखते हैं तो फर्स्ट गियर कैसे लगाते हैं पता नहीं होता है, धीरे-धीरे सीखते हैं, फिर फर्स्ट से सेकंड, सेकंड से थर्ड, और उसके बाद में टॉप में गाड़ी चलती है। तो धीरे-धीरे आप प्रैक्टिस करेंगे, 1 2 3 इस टाइप से, आखिर में गाड़ी आपकी टॉप में चलेगी। और यहाँ ध्यान दीजिए, जैसी आपकी मर्जी, मतलब as you like, as you please, कृपया बैठिए, प्लीज़ बी सीटेड। जब घर पे मेहमान आए हैं, प्लीज़ बी सीटेड, इस प्रकार से उनको रेस्पेक्ट देते हुए तो बैठने की जो बात कहेंगे आप, ये भी इंग्लिश में हम कहते हैं ना विराजिए, तो उसी, उस विराजिए के लिए प्लीज़ बी सीटेड ये शब्द है। बैठने के लिए जो कहते हैं, विराजने के लिए कहते हैं, तो उसके लिए प्लीज़ बी सीटेड। फिर जरूर आइएगा। अच्छा मेहमान जा रहे हैं तो उसमें डू कम अगेन, फिर ज़रूर आइएगा, डू कम अगेन। उनको इस प्रकार से निवेदन भी ये भी करें तो वो भी हमारे एक प्रकार से सिविलाइज्ड लैंग्वेज ये भी है, सभ्य भाषा का प्रयोग, और सामने वाले को भी अच्छा लगेगा। ये चीज़ें ये डेली लाइफ में हमारे को यूज़ करनी है। और भी आपको इससे संबंधित हम बात बता रहे हैं, देखिए संपर्क बनाए रखिएगा, प्लीज़ कीप इन टच, संपर्क बनाए रखिएगा, प्लीज़ कीप इन टच। यानी ये भी जब मेहमान जा रहे हैं तो उस समय आपने प्लीज़ डू कम भी आने की बात कही है, वापस आने की बात कही है, तो उनसे संपर्क, क्योंकि आजकल फ़ोन का माध्यम है तो संपर्क बनाए रखने के लिए भी बात आप वो भी आप कहें कि प्लीज़ कीप इन टच। जरा हाथ लगाना, अब देखिए ये कहाँ पर, ठीक है ना, तो ये आपको कहाँ यूज़ करना है कि जब आप किसी की हेल्प ले रहे हैं, जब हेल्प लेंगे सहायता, मान लीजिए कोई वजन उठाने में, कोई और भी कोई चीज़ में, तो ऐसी स्थिति में आप lend me hand please, lend me, lend का अर्थ वैसे उधार देना, कहने का अर्थ यहाँ हेल्प ले रहे हैं, लेंड मी हैंड प्लीज, यहाँ ध्यान रखें, लेंड मी हैंड प्लीज। उसी प्रकार से समझने की कोशिश करो, ट्राई टू, बोलते हैं ना, try to understand, try to understand, यानी आपको जब भी आपस में किसी को समझा रहे हैं या फिर आप अपनी जो बात है वहाँ पे व्यक्त कर रहे हैं और सामने वाले को कह रहे हैं, तो उसको थोड़ा कहिए कि ट्राई टू अंडरस्टैंड, मेरी जो पोजीशन है उसको ट्राई टू अंडरस्टैंड, इस टाइप से। ये तो हो गए, उसके समझने की कोशिश करो। उसके बाद में देखिए यहाँ पे फॉर्म्स के रूप में तो कुछ ऐसी फॉर्म्स हमेशा आपको बताई जाएगी डेली, ताकि आपको हमेशा उसमें रहे बहुत अच्छे तरह। ऐसी सैकड़ों संख्या में हम कोशिश करेंगे कि आपको 500 से 600 ऐसी वर्ब्स में लिखवा दूं, तो लग-, लगभग यदि 600 वर्ब्स आपको याद हो जाती है और केवल वर्ब्स में 600 हो गई, सेंटेंसेज हो जाएंगे हमारे, वर्ड्स हम सीख लेंगे, तो हम 1000 प्लस में जैसे ही होंगे तो इंग्लिश स्पीकिंग में किसी प्रकार की समस्या नहीं आएगी, क्योंकि हमेशा आपके लिए नया चीज़, नई नई चीज़ apex classes edutech लेकर के आ ही रहा है, तो आप उसमें जुड़े रहें, लाइक शेयर करते रहें। अबाइड, अबोर्ड, अबोर्ड, अब यहाँ ध्यान दीजिए, abide, abode, abode, third form में भी अबोर्ड है, वो रहो या मानो के लिए इस टाइप से यूज होता है। फिर अब्यूज, अब्यूज्ड, अब्यूज्ड यानी गाली देना, तो उस गाली देने को लेकर के, हालांकि गाली देनी किसी को नहीं है, लेकिन ये हमारे को जहां सेंटेंसेस में यूज, डोंट अब्यूज कहते हैं ना, गाली मत दो उस रूप में। Arise, arose, arisen, A R I S E, arise first form के तौर पे, अरोज सेकंड फॉर्म, अराइजन उठो। उसी प्रकार से अराइव, अराइव्ड, अराइव्ड पहुंचने के लिए। यहां ध्यान रखना अवेक, अवोक, अवोक जागने के लिए। लेकिन इसी में नेक्स्ट में देखिए अवेकन, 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 तो इसमें जगाओ, जागो और जगाओ में थोड़ा फर्क है। अवेक यानी जागो, लेकिन अवेकन, अवेकन, अवेकन यानी जगाओ। और यहां पर देखिए ये, ये साथ में है, यहाँ ये अलग है, ये अलग है, तो बी वॉज बीन या बी वर बीन, बहुवचन होता दोबारा be was been, be was been. और जब कंटिन्यूअस के अंतर्गत यदि बी दिया हुआ तो इज आर एम का प्रयोग उसमें, तो इज का प्रयोग आर का उसका प्रयोग होता है जब अपने करेक्ट फॉर्म का प्रश्न पूछते हैं। इसको लेकर के मैंने आपको पहले एक्सरसाइज करवाई थी Present Tense के अंतर्गत, सिंपल और कंटिन्यूस में हमने जो एक्सरसाइज की थी उसके अंतर्गत हमने बी का पूछा था, सेंटेंस भी आपको बताया था उसमें किस प्रकार से यूज करना। और बोर्ड में स्पेशली टेंथ क्लास में करेक्ट फॉर्म में ये सवाल जरूर पूछा जाता है, बी वाला बी आता तो उसमें इज आर एम या फिर वॉज वर के रूप में आता है, तो उसमें Tense को देखना है, ज़्यादातर इज का पूछते हैं। तो इसका अर्थ होता है होना, बी वॉज बीन इसका अर्थ हो गया होना। ये इसमें अपने इस टाइप से कर दिया हमने। बढ़ते हैं हम आगे, देखिए अब इसमें लेते हैं हम कि जो पास्ट इंडेफिनेट है, पास्ट इंडेफिनेट के अंतर्गत हमने हिंदी में पहचान पढ़ ली, अंग्रेजी में पहचान पढ़ी, स्ट्रक्चर ऑफ एक्टिव वॉइस पढ़ा, इंटरोगेटिव पढ़ा, नेगेटिव पढ़ा, ठीक है, यूजेज में आपको जो भी इसमें किस टाइप से आपको बनाने वो। अब बढ़ते हैं स्ट्रक्चर ऑफ पैसिव वॉइस हमारा बाकी रह गया है, तो उसको लेकर के तो देखिए फोर्थ पार्ट जो हमारा होता है स्ट्रक्चर ऑफ पैसिव वॉइस, इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले ऑब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब आएगी वॉज या were plus third form of the main verb plus by plus subject plus other words, अन्य शब्दों। अभी आपको बताते हैं इसमें देखिए किस प्रकार से होगा, ध्यान दीजिए कि हमारे को Past Tense के अंतर्गत जो पास्ट इंडेफिनेट है, सिंपल पास्ट जो है, उसमें पैसिव वॉइस कैसे बनेगा। तो सबसे पहले आपको ऑब्जेक्ट लेना है, मतलब आपको कर्म लेना है, कर्म जो है होगा ऑब्जेक्ट, उसके बाद में हेल्पिंग वर्ब, यदि वहां पर एक वचन है तो वॉज लगाइए, बहुवचन है तो वर लगाना है। अब इसके अंतर्गत और भी जो नई जानकारी उसके अंतर्गत भी आपको बताएंगे। फिर third form of the main verb, main verb की आपको थर्ड फॉर्म लगानी है, पैसिव वॉइस में हमेशा थर्ड फॉर्म आएगी, साथ में हेल्पिंग वर्ब आ गई।
बाय लगाना, फिर सब्जेक्ट और अदर वर्ड्स। जैसे इसमें देखिए ध्यान देना कि वॉज वर की बात आए तो इसमें आपको देखना है कि जो ऑब्जेक्ट पहले आ रहा है, यदि वो ऑब्जेक्ट सिंगुलर प्लूरल, तो ध्यान यहाँ क्या रखना है कि यदि आई भूतकाल में हो गया इसलिए आई के साथ वॉज लगेगा, आई के साथ वॉज लगेगा, लेकिन वर कब लगेगा, आई के साथ वर कब लगेगा, आई के साथ वर भी लगता है, कब लगेगा, कंडीशनल सेंटेंस, शर्त वाले वाक्य यदि है, इफ, जैसे if I were the prime minister of India, if I were the principal of my school, ठीक है, if I were a cloud, इस टाइप से ये जो सेंटेंसेज होते हैं, कंडीशनल सेंटेंस होते हैं, उसके अंतर्गत आई के साथ वर लगेगा, अन्यथा आई के साथ आपको वॉज लगाना है पास्ट इंडिफिनिट के अंतर्गत। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। ध्यान दीजिए, यहाँ पे हम सेंटेंस लेते हैं एक्टिव वॉइस का, जैसे आई प्लेड फुटबॉल यस्टरडे, ये हमारा सेंटेंस था। तो इसको जब हम बनाएंगे तो देखिए यहाँ पे हमने सब्जेक्ट ले रखा है, यहाँ मेन वर्ब की कौन सी फॉर्म है, ये ये सेकेंड फॉर्म है, उसके बाद में ऑब्जेक्ट है और यहाँ पे अदर वर्ड्स यानी हमारी जो भी एडवर्ब कॉम्प्लीमेंट आदि है। जब पैसिव वॉइस बनाएंगे तो सबसे पहले ऑब्जेक्ट आएगा, तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्या है तो ये आगे आ जाएगा। उसके बाद में आपको क्या लगाना है, वॉज वर, यहाँ पे वॉज या वर आ जाएगा। उसके बाद में देखिए क्या लिखा हुआ है, थर्ड फॉर्म, तो यहाँ पे आएगी third form of the main verb, तो उसकी है वो थर्ड फॉर्म हो जाएगी। फिर क्या लगेगा, फिर बाय लगेगा। उसके बाद में सब्जेक्ट, सब्जेक्ट यहाँ से ये चला जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ सब्जेक्ट आ जाएगा। उसके बाद में हमारे अदर वर्ड्स है, यदि अन्य शब्द है तो वो अन्य शब्द अदर वर्ड्स उसी स्थान पे रहेंगे, उसके स्थान में चेंजेस नहीं करना है। अब ध्यान दें कि यहाँ पे हमारे को इधर ध्यान दीजिए, सबसे पहले ऑब्जेक्ट लेना है। इस सेंटेंस में जैसे आई प्लेड फुटबॉल यस्टरडे, तो इसमें ऑब्जेक्ट क्या है, तो ऑब्जेक्ट देखिए सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट है फुटबॉल, तो यहाँ पे लिख दिया फुटबॉल, ये फुटबॉल हो गया। अब देखिए फुटबॉल एक वचन है या बहुवचन, एक वचन है तो वॉज लगाइए, बहुवचन है तो वर, तो ये फुटबॉल एक वचन है इसलिए वॉज हो गया। तो हमने सब्जेक्ट देखिए यहाँ पे ऑब्जेक्ट ले लिया फुटबॉल, हेल्पिंग वर्ब आ गई वॉज, फिर क्या लेना है, third form of the main verb, passive voice में हमेशा थर्ड फॉर्म आती है, तो यहाँ मेन वर्ब क्या है, प्लेड, यहाँ पे हो जाएगी प्लेड।
हेल्पिंग वर्ब आ गई तो पता चल गया ये थर्ड फॉर्म हो गई, फुटबॉल वाज प्लेड। उसके बाद में देखिए थर्ड फॉर्म के बाद में क्या लिखा है, बाय, तो ये बाय ले लिया। उसके बाद में क्या लिखा है, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट तो देखिए सब्जेक्ट क्या है, आई, आई का यहाँ पे क्या हो जाएगा पैसिव वॉइस में मी, आई का मी हो गया। और उसके बाद में क्या शेष क्या रहा अदर वर्ड्स में, तो यस्टरडे, ये इस टाइप से बन गया। ठीक है, football was played by me yesterday, इस प्रकार से ये सेंटेंस बना। बहुत ही अच्छे तरीके से ये आपके इसमें हमने सेंटेंस को ये बनाया। तो जैसे मैं यहाँ पे वाक्य आपको दूं एक आध, उसके आ, उसको आप बनाइए। जैसे रवि गृह कार्य, गृह कार्य, गृह कार्य करता था, तो एक्टिव वॉइस बनेगा रवि डिड होमवर्क। अब इसका पैसिव वॉइस क्या बनेगा, बना के बताओ। बिल्कुल हाँ, आप सभी जो भी है आप में से ज़्यादातर सिम्बूराम बताइए, निकिता राजपुरोहित आप भी बताएं क्या होगा इसमें, भोमाराम चौधरी, ललिता चौधरी, बताइए बताइए आप में से किस प्रकार से, जितने भी यहाँ सभी आप सभी लोग बिल्कुल अच्छे तरीके से बताइए कि इसका रवि डिड होमवर्क, इसका पैसिव वॉइस क्या बनेगा, बहुत जल्दी से। तो इसमें देखिए आपको करना क्या है, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट बहुत ही शॉर्ट में दिया है, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट ही है। तो ऑब्जेक्ट क्या है, उस ऑब्जेक्ट को पहले ले लीजिए, जो भी ऑब्जेक्ट है पहले लीजिए। ऑब्जेक्ट क्या है, होमवर्क है, होमवर्क पहले आया तो उसके बाद में हेल्पिंग वर्ब आएगी। हेल्पिंग वर्ब क्या, वॉज या वर, तो होमवर्क सिंगुलर या प्लूरल बताइए। तो होमवर्क हो गया सिंगुलर, होमवर्क वॉज। उसके बाद में मेन वर्ब क्या है, डिड, डू डिड डन, यहाँ वो मेन वर्ब के तौर पे है, तो इसके लिए मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी डन, होमवर्क वाज डन। उसके बाद में क्या लगेगा, बाय, और सब्जेक्ट कौन है, रवि, तो उसमें रवि हो गया। Homework was done by Ravi, ये जिसने भी बनाया उसका सेंटेंस बिल्कुल सही है। ठीक है, इस प्रकार से ये सेंटेंसेस हमारे इसमें बने। इसके अंतर्गत हमने देखिए कि जो भी पास्ट सिंपल के अंतर्गत चाहे हिंदी में पहचान, अंग्रेजी में पहचान, structure of active voice, structure of passive voice, interrogative, negative, हमने सब पढ़ा और विश्वास है कि आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ रहा है। अब यहाँ पे देखिए कुछ बातें आपको मैं पे यहाँ पे हमेशा की तरह मैंने चाहे वो हलवाई के तौर पे बताया था, कॉन्फेक्शनर, वॉलनट, अखरोट को लेकर के बात हुई थी, इस प्रकार से और भी शब्द जो है जो काफ़ी तो इजी पूछे थे, आप में से कईयों ने उत्तर हाथों हाथ उस समय भी बता दिए थे, और जो भी है इस प्रकार से तो बताते रहिए और साथ ही साथ जुड़े रहिए।
यहाँ पे कुछ शब्द आपको मैं आज भी दे रहा हूँ, जैसे नींबू। एक ध्यान रखना, नींबू नहीं होता है, नींबू नहीं होता है, नींबू शब्द होता है। हिंदी में आप देखेंगे तो विशुद्ध शब्द होता है नींबू। हम बोलते हैं नींबू, हम बोलते हैं सेव, सेव नहीं सेब, जो विशुद्ध हिंदी है उसकी बात हम कर रहे हैं। उसी प्रकार से लगातार, इसको लेकर के आप जो भी शब्द हैं आप बताएंगे। नारियल, उसी प्रकार से मित्र और सरल। नींबू, लगातार, नारियल, मित्र, सरल, इसके लिए आप शब्द लिखें English में कि क्या इसमें होगा। बहुत अच्छे तरीके से आप इसमें बताइए तो हम आगे उसको इस प्रकार से जवाब देते रहिए। और जिस प्रकार से हम पढ़ रहे हैं, आपका रेस्पॉन्स मिल रहा है, आपको समझ में आ रहा है, बहुत अच्छी बात है। तो इसके अंतर्गत जो Past Tense है उसमें हमने चाहे पास्ट सिंपल के अंतर्गत आने वाला हिंदी में पहचान, अंग्रेजी में पहचान, structure of active voice, structure of passive voice, वो हमने पढ़ा। स्पीकिंग के अंतर्गत आपको उसमें बताया कि किस टाइप से आपको करना है। बहुत अच्छा आपका रेस्पॉन्स भी मिल रहा है और समझ में आ रहा है, ये सबसे अच्छी बात है। लाइक एंड शेयर आप ज़रूर करें, अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ आप फेसबुक व्हाट्सएप पर इसको शेयर करें तो ज़्यादातर इसका फ़ायदा उठा पाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.
सब्सक्राइब करें हमारा Apex Classes Edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex Classes Edutech, subscribe now.